हेलो नमस्कार दोस्तों, JHARKHAND LIVE के यूट्यूब चैनल में आप सभी लोगों का यहाँ पर स्वागत है। दोस्तों हम लोग यहाँ पर झारखण्ड जीके का क्लास नंबर आज उनतीस नंबर जो है क्लास वो हम लोग यहाँ पर देखने वाले हैं। और इस वीडियो में आज हम लोग यहाँ पर झारखण्ड के वन प्रदेश जो है उससे संबंधित प्रश्न जो है वो हम लोग यहाँ पर आज देखेंगे। तो अगर आप JHARKHAND LIVE चैनल में अगर नए हैं तो सबसे पहले चैनल को जरूर SUBSCRIBE कर लीजिए और साथ ही जो बेल आइकन बना हुआ है उसको प्रेस कर लीजिए ताकि आगे का जो भी अपडेट्स आएगा, वीडियो आएगी, नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको यहाँ पर मिल जाया करेगी। और यहाँ पर डेली मॉर्निंग में नौ बजे जो है वो यहाँ पर झारखण्ड जीके की वीडियो आती है, तो आप ज़रूर इसे देखा करें, आपको बहुत ज़्यादा यहाँ पर हेल्प होगा आगे जितने सारे एग्जाम आने वाले हैं उसमें। हम लोग यहाँ पर झारखण्ड जीके की पूरे कंप्लीट सिलेबस जो है वो आ, क्लासेस वाइज जो है वो यहाँ पर देख रहे हैं। तो आज हम लोग यहाँ पर झारखण्ड के वन प्रदेश से संबंधित प्रश्न जो है वो देखेंगे। तो चलिए आज का सबसे पहले पहला प्रश्न हम यहाँ पर देखते हैं। और सबसे पहला प्रश्न है, झारखंड में वनों का क्षेत्रफल कितना वर्ग किलोमीटर है? ठीक है, तो झारखंड में वनों का जो क्षेत्रफल है वो कितना वर्ग किलोमीटर है ये आपको बताना है। ठीक है, तेईस हज़ार चार सौ तिहत्तर, तेईस हज़ार सात सौ तैंतालीस या तेईस हज़ार तीन सौ सैंतालीस वर्ग किलोमीटर में है। ठीक है, वर्ग किमी में सभी जो है वो यहाँ पर डाटा दिया हुआ है। तो बताइए इसका सही आंसर जो है वो क्या होगा? बताइए इसका सही आंसर जो है वो क्या होगा? झारखंड में वनों का क्षेत्रफल जो है वो कितना है? ठीक है, आप कॉपी पेन लेकर बैठा करें या तो नहीं तो फिर आ, कमेंट बॉक्स में लिखिए, आप तो चीज़ों को लिखिए, आपको चीज़ें जो है वो याद हो जाएंगी। ठीक है, आप लिखेंगे नहीं तो आप पढ़ेंगे और भूल जाएंगे। तो आप चीज़ों को लिखा करिए अपने कॉपी में ही, पेन में, कॉपी पेन से जो है वहाँ पर लिखा करिए, आपको याद रहेंगी। ठीक है, और जो आती है अच्छी बात है, जो नहीं आती है उसको लिख लिया करिए। तो इसका सही आंसर जो होगा यहाँ पर ऑप्शन नंबर ए जो होगा बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा यहाँ पर। ठीक है, तेईस हज़ार चार सौ तिहत्तर के वर्ग किलोमीटर जो है टोटल यहाँ पर झारखंड में वनों का जो क्षेत्रफल है। ठीक है, तो कुल क्षेत्रफल का जो है यहाँ पर लगभग तेईस हज़ार चार सौ तिहत्तर वर्ग किलोमीटर जो है वो इतने एरिया में आपका यहाँ पर झारखंड में वन जो है वो स्थित है। ठीक है, तो इसका ऑप्शन नंबर ए जो होगा बिल्कुल सही आंसर होगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन में चलते हैं और हम लोग जल्दी जल्दी क्वेश्चन यहाँ पर देखेंगे। ठीक है, झारखंड के कुल क्षेत्रफल में वनों का प्रतिशत कितना है? ठीक है, तो झारखंड का जो टोटल क्षेत्र क्षेत्रफल है उसका जो है कितना भाग जो है वो यहाँ पर कितना प्रतिशत भाग पर वन है? उनतीस दशमलव नौ पाँच प्रतिशत, उन्नीस दशमलव नौ पाँच प्रतिशत, ठीक है, या फिर छब्बीस दशम छब्बीस परसेंट और या फिर जो है यहाँ पर देख लीजिए अट्ठाईस दशमलव आठ दो प्रतिशत। तो बताइए इसका सही आंसर जो है वो क्या होगा? ऊपर का दो ऑप्शन देख लीजिए यहाँ पर, उनतीस दशमलव नौ पाँच प्रतिशत, उन्नीस दशमलव नौ पाँच प्रतिशत, छब्बीस दशमलव छब्बीस परसेंट या फिर अट्ठाईस दशमलव आठ दो परसेंट। तो इसका सही आंसर जो होगा यहाँ पर आपका ऑप्शन नंबर ए जो होगा बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। ठीक है, झारखंड में कुल क्षेत्रफल जो है यहाँ पर कुल क्षेत्रफल का उनतीस दशमलव नौ पाँच प्रतिशत जो है यहाँ पर आपका वन जो है वो स्थित है, उनतीस दशमलव नौ पाँच प्रतिशत क्षेत्र में। ठीक है, तो चलिए अगले क्वेश्चन में चलते हैं और अगला क्वेश्चन है यहाँ पर, वो सब, ये सभी जो है पुराने डाटा है, ठीक है। ऐसा नहीं कि नया जो आया है उसके आधार पर है, ये पुराना ही डाटा है और जो बुक में है उसी पर मैं आपको बता रहा हूँ। यहाँ पर भारत के कुल वनों का प्रतिशत जो है वो झारखंड का कित हिस्सा कितना है, तो भारत में टोटल पूछा जा रहा है, ठीक है। भारत के कुल वनों का जो झारखंड में वन है वो कितना प्रतिशत है, ठीक है। पूरे भारत में जो है वो और झारखंड में कितना है उसका प्रतिशत, ठीक है। तो देख लीजिए ऑप्शन यहाँ पर चार दशमलव चार एक प्रतिशत, तीन दशमलव एक तीन प्रतिशत, चार दशमलव तीन एक प्रतिशत या फिर तीन दशमलव तीन दो प्रतिशत। तो बताइए इसका सही आंसर जो है वो क्या होगा, भारत के कुल वनों का कितना प्रतिशत है झारखंड में। तो इसका सही आंसर जो है आपको यहाँ पर ऑप्शन नंबर बी जो होगा बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा, ठीक है। तीन दशमलव एक तीन प्रतिशत जो है वो यहाँ पर कुल भारत के वनों का प्रतिशत है यहाँ पर, ठीक है। तो झारखंड में जो वन स्थित है कुल भारत का कितना प्रतिशत स्थित है, तीन दशमलव एक तीन प्रतिशत झारखंड में स्थित है। तो इसका ऑप्शन नंबर बी जो होगा बिल्कुल सही आंसर होगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन में चलते हैं और अगला क्वेश्चन है यहाँ पर झारखंड में प्रति व्यक्ति कितना हेक्टेयर वन है, ठीक है। ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन हो सकता है आपका यहाँ पर, झारखंड में प्रति व्यक्ति व्यक्ति जो हेक्टेयर वन है कितना है, ठीक है, ये आपको बताना है। जीरो दशमलव जीरो नौ सात या फिर जीरो दशमलव जीरो सात नौ या फिर वन एक दशमलव छः या फिर एक दशमलव जीरो तीन हेक्टेयर है यहाँ पर। बताइए प्रति व्यक्ति यहाँ पर पूछा जा रहा है आपसे, ठीक है, प्रति व्यक्ति जो है वो कितना हेक्टेयर वन है, जल्दी से बताइए इसका सही आंसर जो है वो क्या होगा। तो इसका सही आंसर जो होगा यहाँ पर ऑप्शन नंबर ए जो होगा बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा, ठीक है। झारखंड में प्रति व्यक्ति जो यहाँ पर वन है वो जीरो दशमलव जीरो नौ सात हेक्टेयर प्रति व्यक्ति है यहाँ पर, ठीक है। तो ऑप्शन नंबर ए जो होगा बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। चलिए अगले क्वेश्चन में चलते हैं और अगला क्वेश्चन है यहाँ पर झारखंड में कुल वनों का कितना प्रतिशत सुरक्षित वन है, ठीक है। यहाँ पर वनों के प्रकार भी होते हैं, सुरक्षित, आरक्षित, ये सभी तरह की होती हैं, ठीक है। तो झारखंड में कुल वनों का कितना प्रतिशत सुरक्षित वन है, बयासी दशमलव छः दो प्रतिशत, इक्यासी दशमलव दो सात प्रतिशत, पचासी प्रतिशत या फिर अस्सी प्रतिशत, ठीक है। बताइए इसका सही आंसर जो है वो क्या होगा, झारखंड में कुल वनों का कितना प्रतिशत सुरक्षित वन है। तो इसका सही आंसर जो होगा यहाँ पर आपका दोस्तों ऑप्शन नंबर बी जो होगा बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। इक्यासी दशमलव दो सात प्रतिशत जो है वो यहाँ पर झारखंड में सुरक्षित वन है, ठीक है। तो ये आपका ऑप्शन नंबर बी जो होगा बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। चलिए अगले क्वेश्चन में चलते हैं और अगला क्वेश्चन है यहाँ पर झारखंड के कुल वनों का कितना प्रतिशत आरक्षित वन है। वो सुरक्षित था, ठीक है, आपको ये चीज़ें याद रखनी चाहिए कि आप वो सुरक्षित वन था, ये आरक्षित वन है, ठीक है। तो आप कंफ्यूज बिल्कुल भी ना होना। तो झारखंड में कुल वनों का कितना प्रतिशत आरक्षित वन है, अठारह दशमलव आठ पाँच प्रतिशत, सोलह दशमलव पाँच आठ प्रतिशत, अठारह दशमलव पाँच आठ प्रतिशत या फिर बीस प्रतिशत। बताइए इसका सही आंसर जो है वो क्या होगा, आरक्षित वन कितना प्रतिशत है झारखंड में।
तो इसका सही आंसर जो होगा यहाँ पर आपका ऑप्शन नंबर सी जो होगा बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा, ठीक है। अठारह दशमलव पाँच आठ प्रतिशत जो है वो झारखंड में कुल वनों का जो है प्रतिशत जो है वो कुल प्रतिशत वनों का जो है यहाँ पर अठारह दशमलव पाँच आठ प्रतिशत जो है वो आरक्षित वन है यहाँ पर, ठीक है। झारखंड में आरक्षित वन कितना है? अठारह दशमलव पाँच आठ प्रतिशत, ठीक है। चलिए अगले क्वेश्चन में चलते हैं। ये इसका ऑप्शन नंबर सी जो होगा बिल्कुल सही आंसर होगा। चलिए अगले क्वेश्चन में चलते हैं यहाँ पर, और अगला क्वेश्चन है झारखंड के कुल वनों का कितना प्रतिशत जो है वो अवर्गीकृत वन है, ठीक है। कितना प्रतिशत जो है वन है वो अवर्गीकृत है, उसको डिवाइड क्लासीफाइड नहीं किया गया है, ऐसे इतना प्रतिशत वन है झारखंड में। तो इसका ऑप्शन देख लीजिए, जीरो दशमलव एक चार प्रतिशत, जीरो दशमलव दो चार प्रतिशत, एक दशमलव दो चार प्रतिशत, जीरो दशमलव तीन चार प्रतिशत। तो बताइए इसका सही आंसर जो है वो क्या होगा? कितना प्रतिशत जो वन है आपका यहाँ पर उसको क्लासीफाइड नहीं किया गया है, वर्गीकृत नहीं किया गया है, ठीक है, तो अवर्गीकृत है वो। तो इसका सही आंसर जो होगा यहाँ पर आपका दोस्तों ऑप्शन नंबर ए जो हो जाएगा यहाँ पर बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा, ठीक है। जीरो दशमलव एक चार प्रतिशत जो है यहाँ पर झारखंड में कुल वनों का क्षेत्र जो है यहाँ पर अवर्गीकृत वन है ये, ठीक है, जीरो दशमलव एक चार प्रतिशत। तो ऑप्शन नंबर ए जो होगा बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। चलिए अगले क्वेश्चन में चलते हैं, और अगला क्वेश्चन है यहाँ पर झारखंड के क्षेत्रफल के अनुसार सर्वाधिक वन क्षेत्र किस जिले में है? तो ये सभी आप, आप सभी को पता होगा, ये आप तो पढ़ते आ रहे हैं। तो बताइए इसका सही आंसर जो है वो क्या होगा? झारखंड के कुल जो यहाँ पर झारखंड के क्षेत्रफल के अनुसार जो है वो सर्वाधिक वन क्षेत्र जो है वो किस जिले में है, ठीक है। तो क्षेत्रफल के अनुसार पूछा जा रहा है आपसे, ठीक है। तो आपका सही आंसर जो होगा यहाँ पर आपका ऑप्शन नंबर ए जो होगा बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा, ठीक है। पश्चिमी सिंहभूम जो है बिल्कुल सही आंसर है आपका यहाँ पर। झारखंड में सब क्षेत्रफल के अनुसार सर्वाधिक वन क्षेत्र जो है वो पश्चिमी सिंहभूम में है, ठीक है। तो ऑप्शन नंबर ए जो होगा बिल्कुल सही आंसर होगा। एरिया के हिसाब से पूछा जा रहा है, ठीक है, प्रतिशत के हिसाब से नहीं पूछा जा रहा है। प्रतिशत के हिसाब से पूछा जा रहा है तो हम लोग देखेंगे नीचे अभी आप क्वेश्चन आएंगे, ठीक है। चलिए अगले क्वेश्चन में चलते हैं, और अगला क्वेश्चन है पश्चिमी सिंहभूम में कुल कितना वर्ग किलोमीटर जो है वन क्षेत्र है, सबसे अधिक है, तो ये आपको ये पता भी होना चाहिए उसका एरिया जो है वो कितना है। तो इसका सही आंसर बताइए क्या होगा, छब्बीस सौ संतावन वर्ग किलोमीटर, ठीक है, सभी जो है वो वर्ग किलोमीटर में जो है वो डाटा दिया गया है। चार हज़ार सात सौ सतहत्तर किलो वर्ग किलोमीटर, तीन हज़ार आठ सौ इकतालीस वर्ग किलोमीटर, तीन हज़ार नौ सौ चार वर्ग किलोमीटर। तो बताइए इसका सही आंसर जो है वो क्या होगा? पश्चिमी सिंहभूम में कुल कितना वर्ग किलोमीटर वन में वन क्षेत्र है, वहाँ कितना पाया जाता है? तो इसका सही आंसर जो होगा यहाँ पर आपका ऑप्शन नंबर सी जो होगा बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। तीन हज़ार आठ सौ इकतालीस वर्ग किलोमीटर जो है पश्चिमी सिंहभूम में कुल वर्ग इतना वर्ग किलोमीटर में आपका वन क्षेत्र पाया जाता है, ठीक है। तो ऑप्शन नंबर सी जो होगा यहाँ पर आपका बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। चलिए अगले क्वेश्चन में चलते हैं, और अगला क्वेश्चन है यहाँ पर झारखंड के क्षेत्रफल के अनुसार सबसे कम वन क्षेत्र किस जिले में है? ठीक है, सबसे कम वन क्षेत्र, प्रतिशत नहीं पूछा जा रहा है, एरिया के वाइज से सबसे कम जो है यहाँ पर आपका वन क्षेत्र किस जिले में है?
देख लीजिए, दुमका, लातेहार, धनबाद, धनबाद या फिर आपका देवघर। बताइए इसका सही आंसर जो है वो क्या होगा। तो इसका सही आंसर जो होगा यहाँ पर दोस्तों ऑप्शन नंबर डी जो होगा बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा यहाँ पर, देव देवघर, ठीक है। सबसे वन जो कम है वो किसी यहाँ पर झारखंड के सभी ज़िलों में से वो देवघर ज़िले में स्थित है, ठीक है। यहाँ पर वन जो है वो सबसे कम एरिया में है, ठीक है। तो ऑप्शन नंबर डी जो होगा यहाँ पर आपका बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। झारखंड में क्षेत्रफल के अनुसार जो है यहाँ पर आपका देवघर में सबसे कम वन है, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन में चलते हैं और अगला क्वेश्चन है यहाँ पर, देवघर जिले में कुल कितने वर्ग किलो वर्ग किलोमीटर में वन क्षेत्र है आपका, ठीक है। सबसे कम है वहाँ पर एरिया, सबसे कम एरिया में आपका वहाँ पर वन है, फॉरेस्ट है, तो आपका यहाँ पर कितना है वो आपको बताना है। दो सौ तिरासी वर्ग किलोमीटर, तीन सौ निन्यानवे वर्ग किलोमीटर, एक सौ उनहत्तर वर्ग किलोमीटर या फिर दो सौ पाँच वर्ग किलोमीटर। तो बताइए इसका सही आंसर जो है वो क्या होगा। देवघर जिले में कुल कितने वर्ग किलोमीटर में वन क्षेत्र है? तो इसका सही आंसर जो होगा यहाँ पर आपका दोस्तों ऑप्शन नंबर सी जो होगा बिल्कुल सही आंसर होगा, ठीक है। तो देवघर जिले में कुल कितने वर्ग किलोमीटर वन क्षेत्र है यहाँ पर? एक सौ उनहत्तर वर्ग किलोमीटर यहाँ पर वन क्षेत्र है, ठीक है। देवघर जिले में कुल कितने वर्ग किलोमीटर वन क्षेत्र है? तो आपका एक सौ उनहत्तर किलोमीटर होगा, ठीक है। ऑप्शन नंबर सी जो होगा बिल्कुल सही आंसर होगा। चलिए अगले क्वेश्चन में चलते हैं। देवघर जिले में कितने प्रतिशत वन क्षेत्र है, ठीक है। जो देवघर का कुल एरिया है आपका उसका कितना प्रतिशत वन क्षेत्र जो है वो देवघर में स्थित है? सात दशमलव छः चार प्रतिशत, छः दशमलव सात चार प्रतिशत, सात दशमलव दो चार प्रतिशत, छः दशमलव आठ दो प्रतिशत। तो बताइए इसका सही आंसर जो है वो क्या होगा। कितना प्रतिशत जो है वो वहाँ पर वन क्षेत्र है देवघर जिले में? तो इसका सही आंसर जो होगा दोस्तों ऑप्शन नंबर यहाँ पर डी जो होगा बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। छः दशमलव आठ दो प्रतिशत जो है यहाँ पर देवघर जिला में जो है वन प्रतिशत है, ठीक है। तो ये आपको याद रखना है छः दशमलव आठ दो प्रतिशत। चलिए अगले क्वेश्चन में चलते हैं और अगला क्वेश्चन है यहाँ पर, प्रतिशत के आधार पर सर्वाधिक वन क्षेत्र कहाँ पर है, ठीक है। अब प्रतिशत के आधार पर पूछा जा रहा है आपसे, ठीक है, क्षेत्रफल की दृष्टि से नहीं पूछा जा रहा है आपसे, यहाँ पर प्रतिशत के आधार पर पूछा जा रहा है, ठीक है। तो इसका ऑप्शन देख लीजिए, चतरा, गोड्डा, देवघर या फिर दुमका। बताइए इसका सही आंसर जो है वो क्या होगा। प्रतिशत के आधार पर सर्वाधिक वन क्षेत्र कहाँ पर है? तो ऑप्शन नंबर यहाँ पर आपका ए जो होगा बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा, चतरा जिला में आया, ठीक है। तो आ, ये पुराने डाटा के हिसाब से है, चतरा जिला जो है वो सबसे सर्वाधिक वन क्षेत्र है वहाँ पर, ठीक है। नए डाटा के अनुसार जो है वो जिला चेंज हो गया है, लेकिन मैं भी उसको आपको नहीं बताऊंगा, ठीक है। आपको जो है वो आ, जब बुक में आ जाएंगी तो अब आप उसे पढ़ सकते हैं और मैं फिर बताऊंगा आपको। तो अभी जो है पुरानी चीज़ें ही याद रखिए, प्रतिशत के आधार पर जो है सर्वाधिक वन क्षेत्र जो है वो चतरा जिले में है, ठीक है। तो ऑप्शन नंबर ए जो होगा बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। अच्छा मैं बता ही देता हूँ आपको यहाँ पर जो अभी नया 2017 वाला डाटा जो आया है यहाँ पर आपका, ठीक है, तो उसमें लातेहार में सबसे ज़्यादा प्रतिशत क्षेत्र जो है वो हो गया है, ठीक है। लातेहार जो है वो आपका सबसे ज़्यादा प्रतिशत वन क्षेत्र जो है वो अब हो गया है। तो पुराने वाला बुक में है तो मैं पुराने वाला ही आपको बता रहा हूँ, ठीक है, ये चतरा होगा। चलिए अगले क्वेश्चन में चलते हैं और अगला क्वेश्चन है यहाँ पर, चतरा जिले में कुल कितने वर्ग किलोमीटर वन जो है वो है, ठीक है, स्थित है। चतरा जिले में कुल कितने वर्ग किलोमीटर में वन है? तीन हज़ार पाँच सौ सत्ताईस, तीन हज़ार आठ सौ इकतालीस वर्ग किलोमीटर, सत्रह सौ सतहत्तर वर्ग किलोमीटर, तेरह सौ पैंसठ वर्ग किलोमीटर। तो बताइए इसका सही आंसर जो है वो क्या होगा? चतरा जिले में कुल कितने वर्ग किलोमीटर में वन है? तो इसका सही आंसर जो है यहाँ पर आपका दोस्तों ऑप्शन नंबर सी जो होगा बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। सत्रह सौ सतहत्तर जो है यहाँ पर वर्ग किलोमीटर और इतना वर्ग किलोमीटर में वहाँ पर वन स्थित है। तो ऑप्शन नंबर सी जो होगा बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। चलिए अगले क्वेश्चन में चलते हैं और अगला क्वेश्चन है यहाँ पर, क्षेत्रफल की दृष्टि से चतरा जिला में सर्वाधिक वन क्षेत्र प्रतिशत कितना है? ठीक है, सबसे ज़्यादा यहाँ पर प्रतिशत है वनों की, तो कितना प्रतिशत है यहाँ पर वन जो है वो क्षेत्र? सैंतालीस दशमलव सात जीरो प्रतिशत, चौहत्तर दशमलव जीरो सात प्रतिशत, चालीस प्रतिशत और या फिर बयालीस प्रतिशत। बताइए इसका सही आंसर जो है वो क्या होगा? क्षेत्रफल की दृष्टि से चतरा जिला में सर्वाधिक वन क्षेत्र प्रतिशत कितना है? कितने प्रतिशत क्षेत्र में जो है वो वन है चतरा जिले में? ठीक है, तो बताइए इसका सही आंसर जो है वो क्या होगा? तो इसका सही आंसर जो होगा दोस्तों यहाँ पर ऑप्शन नंबर ए जो होगा बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। सैंतालीस दशमलव सात जीरो प्रतिशत जो है यहाँ पर चतरा जिला में वन क्षेत्र है, ठीक है। तो ऑप्शन नंबर ए जो होगा बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा, सतर सैंतालीस दशमलव सात जीरो प्रतिशत, ठीक है। चलिए अगले क्वेश्चन में चलते हैं और अगला क्वेश्चन है यहाँ पर, झारखंड में कौन सा वन पाया जाता है? ठीक है, झारखंड में कौन सा वन पाया जाता है? ठीक है, सदाबहार वन, उष्णकटिबंधीय आर्द्र पतझड़ वन, उष्णकटिबंधीय शुष्क पतझड़ वन, बी और सी दोनों। बताइए इसका सही आंसर जो है वो क्या होगा? बहुत आसान सा सवाल है, बताइए झारखंड में कौन सा वन पाया जाता है? तो इसका सही आंसर जो होगा यहाँ पर आपका ऑप्शन नंबर बी और सी दोनों होगा। तो ऑप्शन नंबर डी जो होगा यहाँ पर बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा, ठीक है। यहाँ पर उष्णकटिबंधीय आर्द्र पतझड़ वन भी पाया जाता है और उष्णकटिबंधीय शुष्क पतझड़ वन भी पाया जाता है। तो ये दोनों तरह की जो है यहाँ पर वन पाए जाते हैं, इसलिए ऑप्शन नंबर आपका यहाँ पर डी जो है वह बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। चलिए अगले क्वेश्चन में चलते हैं और अगला क्वेश्चन है यहाँ पर, झारखंड का प्रमुख वृक्ष कौन सा है या राजकीय वृक्ष इसको भी कह सकते हैं आप यहाँ पर, ठीक है। तो बताइए इसका सही आंसर जो है वो क्या होगा? शीशम है या फिर महुआ है या फिर आपका यहाँ पर साल है या फिर आम है? बताइए इसका सही आंसर जो है वो क्या होगा? झारखंड का प्रमुख वृक्ष कौन सा है या राजकीय वृक्ष भी जिसको बोलते हैं तो वो भी बता सकते हैं, पर इसको राजकीय भी कह सकते हैं। तो इसका सही आंसर जो होगा यहाँ पर आपका ऑप्शन नंबर सी जो होगा बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा, साल यहाँ पर होगा, ठीक है। साल जो वृक्ष है यहाँ का प्रमुख वृक्ष है यहाँ पर, या राजकीय वृक्ष है यहाँ पर, ठीक है। तो ऑप्शन नंबर सी जो होगा बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। चलिए अगले क्वेश्चन में चलते हैं, कौन सा वृक्ष पर्णपाती वनों का राजा है? ठीक है, कौन सा वृक्ष जो है पर्णपाती वनों का राजा है? साल, सागवान, आम या शीशम?
बताइए इसका सही आंसर जो है वो क्या होगा? साल, सागवान, आम, शीशम। तो इसका सही आंसर जो होगा यहाँ पर ऑप्शन नंबर ए जो होगा बिल्कुल सही आंसर होगा। यह प्रमुख वन भी है और यह जो है पर्णपाती वनों का राजा भी है, ठीक है। तो साल जो होगा वो पर्णपाती वनों का राजा कहलाता है, ठीक है। तो ऑप्शन नंबर ए जो होगा बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। चलिए अगले क्वेश्चन में चलते हैं और अगला क्वेश्चन है यहाँ पर, उष्णकटिबंधीय वन झारखंड के किस जिले में पाया जाता है? जो उष्णकटिबंधीय वन है झारखंड के किस जिले में पाया जाता रहा है? चतरा पलामू में, या फिर आपका लोहरदगा सिमडेगा में, या फिर सिंहभूम संथाल संथाल परगना में, या फिर ए बी सी तीनों में, ठीक है, इन सभी जिलों में। बताइए इसका सही आंसर जो है वो क्या होगा? बताइए इसका सही आंसर जो है वो क्या होगा? उष्णकटिबंधीय वन जो है वो झारखंड के किस अच्छे ज़िले में पाए जाते हैं? तो ऑप्शन नंबर आपका यहाँ पर डी जो होगा बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा दोस्तों, ठीक है। इन सभी जिलों में जो है वो यहाँ पर उष्णकटिबंधीय वन झारखंड में पाए जाते हैं। चतरा में, पलामू में, लोहरदगा में, सिमडेगा में, सिंहभूम में और संथाल परगना में, ठीक है। ये सब अलग अलग ज़िले हैं, ठीक है। तो आपको यहाँ पर याद रखना है कि इन सभी जिलों में जो है वो आपको यहाँ पर उष्णकटिबंधीय वन पाए जाते हैं, ठीक है। चतरा में, पलामू में, लोहरदगा, सिमडेगा, सिंहभूम, संथाल परगना, ठीक है। तो ऑप्शन नंबर डी जो होगा बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। चलिए अगले क्वेश्चन में चलते हैं और अगला क्वेश्चन है यहाँ पर, शुष्क पतझड़ वन जो है वो झारखंड प्रदेश के किस जिले में पाए जाते हैं? शुष्क पतझड़ जो होते हैं, ठीक है, शुष्क पतझड़ वन जो होते हैं वो झारखंड प्रदेश के किस जिले में पाए जाते हैं? तो चतरा, गिरिडीह, पलामू, कोडरमा, या फिर आपका यहाँ पर देख लीजिए option number D A B C तीनों, ठीक है, इन सभी जिलों में पाए जाते हैं। बताइए इसका सही आंसर जो है वो क्या होगा? चतरा, गिरिडीह, पलामू, कोडरमा या फिर इन सभी में। तो इसका सही आंसर जो होगा यहाँ पर आपका ऑप्शन नंबर डी जो होगा बिल्कुल सही आंसर होगा, ए बी सी तीनों ऑप्शन यहाँ पर सही है, ठीक है। तो चतरा में भी पाया जाता है, गिरिडीह में भी पाया जाता है, पलामू में भी पाया जाता है, कोडरमा में भी पाया जाता है शुष्क पतझड़ वन, ठीक है। तो यहाँ पर शुष्क पतझड़ वन जो है वो इन सभी जिलों में पाया जाता है। तो ऑप्शन नंबर यहाँ पर डी जो होगा बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा, ए बी सी तीनों। चलिए अगले क्वेश्चन में चलते हैं और अगला क्वेश्चन है यहाँ पर, भारत में उत्पादित तसर होगा यहाँ पर, ठीक है, तसर, तसर का झारखंड में कितना प्रतिशत उत्पादन होता है, ठीक है। भारत में जो यहाँ पर उत्पादित होता है तो उसका कितना प्रतिशत झारखंड में उत्पादन होता है? साठ प्रतिशत, सत्तर प्रतिशत, पैंतालीस प्रतिशत या फिर तिरपन प्रतिशत। बताइए इसका सही आंसर जो है वो क्या होगा? भारत में जितना तसर उत्पादन होता है उसका झारखंड में कितना प्रतिशत होता है? तो इसका सही आंसर जो होगा दोस्तों यहाँ पर ऑप्शन नंबर ए जो होगा बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा, साठ प्रतिशत, ठीक है। तो भारत में जितना उत्पादित होता है उसका साठ प्रतिशत जो है वो झारखंड में यहाँ पर उत्पादन होता है। तो ऑप्शन नंबर ए जो होगा बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा, तसर यह उत्पादन होगा यहाँ पर, ठीक है।
चलिए अगले क्वेश्चन में चलते हैं और अगला क्वेश्चन है यहाँ पर, भारत में उत्पादित लाह के उत्पादन में झारखंड का प्रतिशत कितना है? ठीक है जी, टोटल जो लाह यहाँ उत्पादन होता है लाह, ठीक है जी, लाह जानते हैं आप लोग, जिससे गम वगैरह बनाया जाता है। तो भारत में जो उत्पादित होता है लाह, उसका कितना प्रतिशत झारखंड में उत्पादन होता है? ठीक है, तो इसका आंसर देख लीजिए, चालीस प्रतिशत, पचास, पचास प्रतिशत या फिर पैंतालीस प्रतिशत या फिर सैंतालीस प्रतिशत। बताइए इसका सही आंसर जो है वो क्या हुआ? भारत में उत्पादित लाह के उत्पादन में झारखंड पर का कितना प्रतिशत जो है वो लाह यहाँ झारखंड में उत्पादन होता है? ठीक है, तो टोटल जो भारत में प्रोडक्शन होता है, उत्पादन होता है, उसका पचास प्रतिशत जो है यहाँ पर आपका बी ऑप्शन जो है बिल्कुल सही आंसर होगा। ठीक है, पचास प्रतिशत जो है वो उत्पादन होता है। ठीक है, तो भारत में उत्पादित उत्पादित जितना सारा लाह होता है उसका पचास प्रतिशत झारखंड में उत्पादन होता है। तो ऑप्शन तो दोस्तों ये था आज का यहाँ पर महत्वपूर्ण झारखण्ड जीके की क्लास। अगर वो आपको पसंद आई तो ज़रूर लाइक करिए और चैनल को अगर सब्सक्राइब नहीं किए तो सब्सक्राइब कर लीजिए। आप हमारे टेलीग्राम या फेसबुक में भी ज्वाइन कर लीजिए। नीचे लिंक जो है आपको वीडियो के नीचे वो मिल जाएगी, नीचे दोनों का लिंक दिया हुआ है तो वहाँ पर क्लिक करके आप ज्वाइन कर लीजिए।